नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे India में मिलने वाली सभी माउंटेन्स के बारे में, चाहे वो हिमालय में लोकेटेड हो, पूर्वांचल में लोकेटेड हो, सेंट्रल पार्ट में लोकेटेड हो या आपके वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट में लोकेटेड हो। आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को शेयर करना चाहता हूं। आपके प्रीलिम्स की प्रिपरेशन को और दुरुस्त करने के लिए हम आपके लिए तीन प्रोग्राम्स लेके आए हैं। पहला प्रोग्राम है हमारा तेजस प्रोग्राम, जिसमें मात्र 250 घंटे में आप अपने सिलेबस को रिवाइज कर सकते हैं एक होलिस्टिक मैनर में। इसमें आप करंट अफेयर्स और स्टैटिक दोनों पार्ट्स के ऊपर इक्वली फोकस कर सकते हैं। अब जिन लोगों को लगता है कि उनकी प्रिपरेशन काफी अच्छी हो चुकी है तो उनके लिए हमारा लास्ट माइल प्रोग्राम है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन का आंकलन कर सकते हैं और उसे और बेहतर कर सकते हैं। तीसरा प्रोग्राम है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको सीसैट में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हो। आप मात्र 50 घंटे में अपनी सीसैट प्रिपरेशन को और बेहतर कर सकते हैं। अब इन तीनों कोर्सेज से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं या हमें मेल भी कर सकते हैं। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए, अगर बात की जाए हिमालयाज की तो यहां पे आपको पता होगा कि हिमालय को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, जैसे ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक। अब इन तीनों को मैंने अलग-अलग कलर से मार्क किए। जैसे यहां पे आप रेड कलर देख रहे होंगे तो ये आपका ग्रेटर हिमालय का पार्ट है। इस कलर को आप देख रहे होंगे ये आपका लेसर हिमालय है और ये ब्लू कलर आपके शिवालिक रेंज को मार्क करता है। तो ये तीन अलग कलर कॉम्बिनेशन के साथ यहां पे आपको बताया गया है इन तीनों टाइप ऑफ हिमालयाज के बारे में। अब इसे अगर आप गौर से देख रहे होंगे तो ये जो आपका लाल कलर है ये आपको इस एरिया में देखने को मिल रहा है, यहां पे भी देखने को मिल रहा है, बट बीच में थोड़ा गैप दिख रहा होगा आपको। तो यहां पे ये आपका ग्रेटर हिमालय देखने को नहीं मिलता इतना। उसके बाद यहां पर आपका ऑलमोस्ट कंटिन्यूस है। उसके बाद इस एरिया में हल्का सा गैप देखने को मिलता है और फिर नामचा बरवा के आसपास आपको एक बार फिर से ग्रेट हिमालय देखने को मिलता है। अब नंगा पर्वत और नामचा बरवा दोनों ही आपके सिंटेक्सुअल बेंड हैं, जहां से हिमालय टर्न लेता है। एक बात बता दूं, जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई थी तो वो जो इंपैक्ट था तो कुछ इंडियन प्लेट इस तरह की थी, तो यहां पे एक बेंड क्रिएट हुआ, कुछ बेंड यहां पे क्रिएट हुआ। तो ये जो आपकी दोनों माउंटेन्स हैं इसी बेंड को रिप्रेजेंट करती हैं। आपको ग्रेट हिमालयाज और लेसर हिमालयाज के बीच में कुछ वैलीज देखने को मिलती हैं, जैसे कुल्लू वैली, काठमांडू वैलीज। और उत्तराखंड में आपको लेसर हिमालयाज और शिवालिक के बीच में कुछ वैलीज देखने को मिलती हैं, जिन्हें हम दून्स कहते हैं। ये लॉन्गिट्यूडनल वैलीज हैं जिन्हें हम दून के नाम से जानते हैं, जैसे देहरादून, पाटली दून, ये आपके इंपॉर्टेंट और फेमस दून्स हैं।
यहाँ पे आपको एक बात और भी याद रखनी है, जैसे मान लीजिए अगर आप बात करते हैं जम्मू कश्मीर की, तो यहाँ पे आपको हायर एल्टीट्यूड पे ग्रासलैंड्स देखने को मिलते हैं और इन ग्रासलैंड्स को यहाँ पे मर्ग के नाम से जानते हैं हम। जैसे गुलमर्ग के बारे में आपने सुना होगा या सोनमर्ग के बारे में सुना होगा, तो ये दोनों ही मर्ग आपके ग्रासलैंड हैं। उसके अलावा आपको उत्तराखंड में भी इसी तरह का एक फीचर देखने को मिलता है, टेम्परेट ग्रासलैंड, जिसे हम बुग्याल्स के नाम से जानते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है आपके हिमालयाज के बारे में। और ये जो हम ग्रेट हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक की बात कर रहे हैं, ये नॉर्थ टू साउथ डिवीजन है। उसके अलावा आप इन्हें ईस्ट टू वेस्ट या वेस्ट टू ईस्ट भी डिवाइड कर सकते हैं। अगर बात करें वेस्टर्न पार्ट में, यहाँ पे आपको इंडस रिवर देखने को मिलती है। इंडस रिवर से शुरू होकर सतलुज तक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जम्मू कश्मीर या कश्मीर हिमालयाज बोलते हैं जिसे, कश्मीर हिमालयाज, और पंजाब हिमालयाज भी इसे ही कहते हैं। सतलुज रिवर से लेके काली रिवर तक ऑलमोस्ट नेपाल बॉर्डर के पास बीच का एरिया आपका कुमाऊं हिमालय के नाम से जाना जाता है। अब काली रिवर से लेके तिस्ता रिवर तक, यहां तक आपका बीच का जो हिमालय है इसको हम नेपाल हिमालय के नाम से जानते हैं। अब तिस्ता से आगे जितना भी आपका हिमालय बचा है, वैसे तो इसे कई बार असम हिमालय कहते हैं, बट इसे आप फर्दर डिवाइड कर सकते हैं सिक्किम हिमालय और असम हिमालय में। अब देखिए अगर बात करें लेसर हिमालय की, तो लेसर हिमालयाज आपको मोर और लेस प्रोमिनेंट दिख रहे होंगे इस एरिया में। यहाँ पे आपको हर जगह ये सेम कलर दिख रहा होगा, जैसे पीर पंजाल, धौलाधर, यहाँ पे आपकी कुछ माउंटेन्स आ गई उत्तराखंड में, फिर महाभारत, फिर यहाँ पे डाफला, अबोर, मिशमी, ये सभी आपके एक एक करके हम देखेंगे भी इनके बारे में। मोर और लेस ये इस एरिया में प्रोमिनेंट दिख रही है आपकी लेसर हिमालय। उसके अलावा शिवालिक रेंज आपको लगभग इस एरिया तक देखने को मिल रही है। इसके बाद असम वाले पार्ट में शिवालिक रेंजेस देखने को नहीं मिलती हैं, इतनी ज्यादा प्रोमिनेंट नहीं है उस एरिया में। तो यहाँ पे इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है। आइए अब सबसे पहले देखते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख एरिया में हमें कौन-कौन सी माउंटेन्स देखने को मिलती हैं। देखिए यहाँ पे इस एरिया में जो ब्लैक से मार्क्ड हैं ये आपकी ट्रांस हिमालयाज हैं। ट्रांस हिमालयाज आपकी हिमालय के फॉर्मेशन से पहले फॉर्म हुई थी। ये आपको यूरेशियन प्लेट पे देखने को मिलती है। अब ये जो आपकी ट्रांस हिमालयाज हैं इसमें सबसे प्रोमिनेंट है के टू, गाशेर बॉम, इसके जस्ट नीचे साउथ में आपको कराकोरम देखने को मिलती है। उसके बाद लद्दाख और जास्कर, ये आपकी प्रोमिनेंट रेंजेस हैं, माउंटेन्स हैं जो आपको ट्रांस हिमालयाज में देखने को मिलती हैं। उसके बाद ग्रेटर हिमालय में आ जाता है आपका नंगा पर्वत। इससे अगर आप थोड़ा सा साउथ में जाएंगे इस तरफ, यहां आपको देखने को मिलती है पीर पंजाल।
अब देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको यहां पे याद रखनी है। आपको जास्कर और पीर पंजाल के बीच में देखने को मिलती है कश्मीर वैली। एक्चुअल में ये वैली आपको ग्रेट हिमालय और लेसर हिमालय के बीच में देखने को मिलती, बट क्योंकि यहां पे आपकी ग्रेट हिमालयन माउंटेन कोई है ही नहीं, तो इस वजह से ये आपको ट्रांस हिमालयाज और लेसर हिमालयाज के बीच में देखने को मिलती है। तो कल को अगर आपको स्टेटमेंट आती है कि is Kashmir valley located between trans Himalayas and lesser Himalaya, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाती है। उसके अलावा यहां पे एक चीज आपको याद रखनी है, K three, K for Kashmir. Kashmir में आपको एक स्पेशल टाइप ऑफ सैंड मिलती है जिसका नाम है करेवा। ये करेवा सैंड आपकी केसर की कल्टीवेशन के लिए बहुत फेमस है। तो के थ्री मतलब कश्मीर करेवा केसर, इसको भी आप ध्यान से याद रखना। अब इससे आप हिमाचल की तरफ मूव करेंगे तो हिमाचल में आपको देखने को मिलती है धौलाधर रेंज, जो कुछ इस एरिया में आपकी लोकेटेड है। इससे आप उत्तराखंड की तरफ जाएंगे, यहां पे आपको ग्रेट हिमालय और लेसर हिमालय दोनों देखने को मिलती है और शिवालिक भी। अब यहां पे आपके इंपॉर्टेंट माउंटेन्स हैं जैसे बंदरपूंछ, कामेट, बद्रीनाथ, केदारनाथ, नंदा देवी, त्रिशूल। ये सभी आपकी ग्रेट हिमालयाज की हैं। ग्रेट हिमालयाज को याद रखने के लिए आपको एक लाइन याद रखनी है, एनटीआर बिग्या। अब एनटी का मतलब है नंदा देवी त्रिशूल, बी मतलब बंदरपूंछ और बद्रीनाथ, के मतलब कामेट और केदारनाथ। तो यहां पे आप इसे कुछ इस तरह से याद रख सकते हैं। उसके अलावा यहां पे आपको लेसर हिमालयाज भी देखने को मिलती है, जैसे मसूरी आप सभी की ड्रीम डेस्टिनेशन है, वो लेसर हिमालयाज में ही लोकेटेड है। उसके अलावा नाग टिब्बा और कुमाऊं आपके इंपॉर्टेंट माउंटेन्स हैं जो इस एरिया में लोकेटेड हैं। आइए अब मूव करते हैं नेपाल की तरफ। अब नेपाल में जो माउंटेन्स आपको देखने को मिलती है, इन्हें याद रखने का एक सिंपल सा तरीका है। आपको याद रखना है डैम में जेम मिलती है, मतलब कोई मोती मिलता है। तो डी मतलब Dhaulagiri, A for Annapurna, M for Manaslu, G for Gauri Shankar, E for Everest and M for Makalu. इसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि ये सभी आपकी ग्रेटर हिमालयाज के पार्ट हैं। अब अगर बात करें लेसर हिमालय की, तो यहां पे एक प्रोमिनेंट रेंज देखने को मिलती है जिसका नाम आप सभी को याद करना थोड़ा आसान रहेगा, महाभारत रेंज। अब साथ के साथ देख लेते हैं सिक्किम में भी आपकी ग्रेट हिमालय की कौन सी इंपॉर्टेंट रेंज देखने को मिलती है या माउंटेन देखने को मिलती है। अब यहां सिक्किम में आपको नाम याद रखना है कंचनजोंगा, ये आपकी इंपॉर्टेंट माउंटेन है जो इस एरिया में आपको देखने को मिलती है।
अब अरुणाचल में आपकी एक ही इंपॉर्टेंट ग्रेटर हिमालय की माउंटेन है जिसका नाम है नामचा बरवा। इसका नाम आप ध्यान में रखना, नामचा बरवा अगेन आपका एक सिंटेक्सल बेंड है जहां से आपके पूर्वांचल की शुरुआत होती है। अब यहां पे आपको लेसर हिमालय में याद रखना है डी एम ए एम। अब डी एम ए एम क्या है? D for Dafla, M for Miri, A for Abor and M for Mishmi. तो आप इसे इस तरह से याद रख सकते हैं। आइए अब एक बार जान लेते हैं पूर्वांचल के बारे में भी। देखिए पूर्वांचल की आपकी सबसे इंपॉर्टेंट पहली हिल है that is Patkai boom. इसके बाद आपको यह भी याद रखना है कि ये जो एरिया है आपका पटकई बूम वाला, ये टच करता है आपके नागालैंड वाले एरिया को भी। अरुणाचल नागालैंड वाले एरिया में लोकेटेड है ये। अगर नागालैंड में जाएं तो यहाँ पे नागा हिल्स देखने को मिलती है और इसकी हाईएस्ट पीक है सारा माटी। अब एक चीज और बता दूं आपको, अरुणाचल की जो हाईएस्ट पीक है इसका नाम है कांगटो, इसको भी थोड़ा ध्यान में रखना। बात की जाए मणिपुर की तो मणिपुर की हाईएस्ट पीक है माउंट ईसो। और ये जो आपकी बरैल रेंज है इसकी लोकेशन थोड़ी गलत है यहाँ पे, ये इस एरिया में लोकेटेड है आपके। जब भी आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करें तो आप यहाँ पे इसकी लोकेशन को चेंज कर लेना। अगर बात की जाए मिजोरम की तो यहाँ पे मिजो हिल्स देखने को मिलती है और यहाँ की हाईएस्ट पीक है ब्लू माउंटेन। त्रिपुरा में कोई इंपॉर्टेंट आपको माउंटेन देखने को तो नहीं मिलती है, बट बैटलिंग सिब यहाँ की हाईएस्ट पीक है। अब आपने कई बार गारो खासी जैंतिया के बारे में सुना होगा, ऑल्दो ये आपके पूर्वांचल के पार्ट नहीं है, ये कार्बी एंग्लो प्लेट्यू के पार्ट है जिसे हम कई बार शिलोंग प्लेट्यू भी कहते हैं। और ये आपका शिलोंग प्लेट्यू एक्सटेंशन है पेनिसुलर प्लेट्यू का ही। दरअसल जब आपकी इंडियन प्लेट हिमालयन प्लेट से टकराई थी तो उस समय यहाँ पे एक फॉल्ट क्रिएट हो गया था जिसे हम माल्डा फॉल्ट कहते हैं। इस माल्डा फॉल्ट में धीरे धीरे डेल्टिक एरिया होने के कारण सैंड डिपॉजिट हो जाती है, ये भर जाता है। बट ये जो आपका पेनिसुलर प्लेट्यू है इसकी एक्सटेंशन ही है ये गारो खासी जैंतिया। तो इस चीज को ध्यान में रखना, ये पूर्वांचल का पार्ट नहीं है। आइए अब बात करते हैं सेंट्रल इंडिया की। सेंट्रल इंडिया में सबसे पहले मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं। यहां पे आपको याद रखना है विद्या बालन कैमूर के साथ घूमने गई, लेकिन उन्हें मिल गए राज, और राज को देख के उन्हें महादेव महाकाल याद आ गए। मतलब विंध्याचल को आप विद्या से रिप्लेस कीजिए, तैमूर को कैमूर से, और राजपीपला जो कि आपके गुजरात एरिया को टच करती है, जो वेस्टर्न साइड एक्सटेंशन है आपके सतपुरा रेंज का, मतलब ये सतपुरा रेंज ही है इन टोटल, बट ये तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, फ्रेगमेंटेड है, चार हिस्सों में बोलूंगा मैं तो।
ठीक है जी, यहाँ पे राजपीपला आपके गुजरात वाला एरिया जहाँ पे टच करा है वहां की एक इंपॉर्टेंट माउंटेन है जो कि आपको इस एरिया में देखने को मिलते हैं गुजरात के आसपास। इसके बाद ये आपकी महादेव हिल्स है जो कि आपके सेंट्रल पार्ट में लोकेटेड है। यहाँ पे आपको मध्य प्रदेश की हाईएस्ट पीक देखने को मिलती है जिसका नाम है धूपगढ़। उसके बाद यहाँ पे आपको इसकी सदर्न एक्सटेंशन देखने को मिलती है जिसके बारे में हम महाराष्ट्र के टाइम पे भी बात करेंगे। इसका नाम है घावेलगढ़ और ये है आपकी मैकाल रेंज। उसके अलावा यहाँ पे राजस्थान वाले पार्ट में आपको दो चीजें याद रखनी है। पहली आपकी रेजिडुअल माउंटेन है, दैट इज अरावली। वैसे तो ये आपकी इंडिया की ओल्डेस्ट माउंटेन रेंजेस में से एक है, तो इसको याद रखना, ये आपकी रेजिडुअल माउंटेन्स में आती है। राजस्थान की आपकी हाईएस्ट पीक है गुरु शिखर माउंटेन, इसको भी थोड़ा ध्यान में रखना। अगर बात की जाए गुजरात की तो यहाँ पे आपको सेंटर पार्ट में मांडव हिल्स देखने को मिलती है। ये रेडियल पैटर्न के लिए काफी फेमस है। उसके अलावा यहाँ पे आपको गिरनार और इस साइड आपको गिर रेंज देखने को मिलती है। ये गिर रेंज आपके लॉयंस के लिए फेमस है, एशियाटिक लॉयंस यहीं पर ही देखने को मिलती है इंडिया में आपको। उसके अलावा गुजरात के सटे इलाके महाराष्ट्र में आपको सतमाला हिल्स देखने को मिलती है और मध्य प्रदेश से सटे एरिया में यहाँ पे आपको घावेलगढ़, इसके नीचे यहाँ पे आपको अजंता रेंज देखने को मिलती है। अब इसे भी याद करने का आपका एक सिंपल तरीका है, लेकिन उसे बताने से पहले मैं आपको एक बार सभी नाम बता देता हूं। यहां पे एक इंपॉर्टेंट पीक मिलती है आपको कलसुबाई, उसके जस्ट नीचे एक इंपॉर्टेंट माउंटेन है आपकी दैट इज महाबलेश्वर। जो कलसुबाई है ये महाराष्ट्र की आपकी हाईएस्ट पीक है। और यहां पे आपको एक चीज याद रखना है, ये आपका हरिश्चंद्र है और ये आपकी बालाघाट। ये इंपॉर्टेंट रेंजेस है जो आपको इस एरिया में देखने को मिलती हैं। अब इसे याद रखने के लिए आपको एक लाइन बताता हूं मैं। हरीश अपनी दोनों बीवियां माला और कलसू के साथ महाबलेश्वर से अजंता गया और वहां पे उनका बेटा होता है बाला, जो आगे चलकर घावेलगढ़ हिल्स में जाके रहेगा। अब अगर बात की जाए कर्नाटका की तो यहां पे आपको दो इंपॉर्टेंट हिल्स देखने को मिलती हैं, एक तो कुद्रेमुख, एक बाबा बुदान। ये दोनों ही आयरन ओर के लिए बहुत ज्यादा फेमस हैं। आगे चलकर वैसे तो हम महाबलेश्वर के बारे में भी एक बार फिर से बात करेंगे जब हम रिवर्स की बात करेंगे। आपको मुझे कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि महाबलेश्वर से आपकी कौन सी रिवर निकलती है। अच्छा, एक चीज और, यहां पे जो मैं आपको पहले लाइन बता चुका हूं उसको ही हम कंटिन्यू करेंगे। यहां पे मैंने आपको बताया कि हरीश अपनी दोनों बीवियों के साथ माला और कलसू के साथ महाबलेश्वर से अजंता गया। वहां पे उनका बेटा होता है बाला, जो आगे चलकर घावेलगढ़ में रहेगा। लेकिन घावेलगढ़ जाने से पहले वो अपने बाबा के पास गए और बाबा ने उनसे कहा बच्चे का मुख दिखाओ। अब बात कर लेते हैं केरला की और इसके बाद फिर से हम इस लाइन को कंटिन्यू करेंगे। देखिए यहां पे आपको मिलते हैं नीलगिरी हिल्स, जहां पे आपके वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आके मर्ज करते हैं।
उससे आप थोड़ा सा साउथ आएंगे तो यहां पे मिलेगा अन्नमलई और उसके नीचे कार्डेमो। तो ये इंपॉर्टेंट आपकी माउंटेन्स है वेस्टर्न घाट वाली साइड। अब देखिए, वो बाबा ने कहा मुख दिखाओ, तो मुख था नीला। नीला मुख देखकर बाबा ने कहा बच्चे को मलाई और इलायची लगाओ। मलाई मतलब अनई मलाई और इलायची मतलब कार्डेमो। तो यहां पे आपके वेस्टर्न साइड में जो भी माउंटेन्स मिलती हैं इसे आप इस लाइन से याद रख सकते हैं। हरीश अपनी दोनों बीवी माला और कलसू के साथ महाबलेश्वर से अजंता गया, जहां पे उसका बच्चा होता है बाला। बाला गावेलगढ़ जाता है, लेकिन उससे पहले वो बच्चे को लेके जाते हैं बाबा के पास। बाबा कहते हैं बच्चे का मुख दिखाओ। बच्चे का मुंह नीला था और बाबा ने कहा कि आप बच्चे के मुंह पे मलाई और इलायची लगाइए। तो ये आपकी इंपॉर्टेंट हिल्स हैं जो आपको वेस्टर्न घाट एरिया में देखने को मिल जाती हैं। अब यहां पे आपको याद रखना है कि केरला वाली साइड आपकी हाईएस्ट पीक है अनईमुडी। वेराज अगर बात करें तमिलनाडु की तो यहां पे आपको याद रखना है डोडा बेटा, ये यहां की हाईएस्ट पीक है तमिलनाडु की। उसके अलावा आपको जवादी, शिवरॉय, पंचमलई, पटनी हिल्स और शिरुमलई, ये इंपॉर्टेंट हिल्स देखने को मिलती हैं इस एरिया में। अब इसे याद रखने के लिए आप एक लाइन याद रखिएगा, टाइगर श्रॉफ ने जावेद को एक पंच मारा क्योंकि वो दिशा पटनी के सर हो रहा था। यहां पे शिवरॉय मतलब Tiger Shroff, Javadi hills means Javed, Panchamalai means पंच मारा और पटानी मींस दिशा पटानी और सिर हो रहा था मतलब शिरुमलई। तो इसको आप इस एक लाइन से याद रख सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आंध्र प्रदेश में मिलने वाली इंपॉर्टेंट हिल्स के बारे में। देखिए शेषाचलम तो मैं आपको बता चुका हूं, ये पुष्पा भाऊ के लिए फेमस है, जहां पे आपको लाल चंदन भी देखने को मिल जाता है। उसके बगल में यहां पे आपको पालाकोंडा हिल्स मिलती है। कोंडा मतलब यहां पे हिल ही होता है, तो इस चीज को याद रखना कि पहाड़ों को यहां पे कोंडा भी कहा जाता है, तो कोंडा वर्ड से आप याद रख सकते हैं। जैसे यहां पे आ गया वैली कोंडा, अरमे कोंडा और अरो कोंडा भी बोला जाता है इस एरिया को। ये आपकी हाईएस्ट पीक है। और यहाँ पे नलामला हिल्स जो आपका एक बॉर्डर पार्ट है, मतलब ये बॉर्डर फॉर्म करता है आपके तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच में। आइए अब एक बार उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के बारे में भी जान लेते हैं। अब आप सभी को शोले तो याद होगी और धर्मपाजी को भी आप जानते ही होंगे, वो अक्सर अपने पीने के लिए फेमस रहते हैं। तो रामगढ़ में बैलाडीला पिला दी गई धर्मेंद्र जी को, और ये लोकेटेड है आपका छत्तीसगढ़ में।
अब उड़ीसा में मिलने वाली माउंटेन्स को याद रखना बहुत ईजी है। पहला तो इसके साथ आपको गिरी देखने को मिलेगा, जहां भी गिरी मिला मतलब मोर और लेस वो उड़ीसा वाला पार्ट है। यहां पे घर जाते हुए माल्या और महेंद्र से मिलना, उनके पास माली है। तो यहां पे घरजात हिल्स, मलया हिल्स, महेंद्रगिरी और देवमाली, ये आपकी इंपॉर्टेंट हिल्स हैं इस एरिया की। देवमाली इस एरिया की हाईएस्ट पीक भी है, तो इसको भी थोड़ा ध्यान में रखना। अब बात कर लेते हैं झारखंड की। यहां पे आपको पारसनाथ और राजमहल हिल्स दो इंपॉर्टेंट एरिया देखने को मिलते हैं, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। हिल्स हैं आपकी दो इंपॉर्टेंट, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो इन टोटल आपकी जितनी भी इंपॉर्टेंट माउंटेन्स थी इंडिया में, वो मैं आपको बता चुका हूं। देखिए, इन्हें याद करवाने के लिए मैंने कुछ आपको लाइंस तो बताई हैं, बट मोर और लेस अगर आप उन लाइंस को याद रखेंगे तो आपको वो चीज़ें याद भी रहेंगी। वो इसीलिए फनी वे में, या आप ये कह सकते हैं कि थोड़ा मजाकिया तौर में मैंने आपको बताया है। जैसे जैसे धर्मेंद्र जी अपने पीने के लिए फेमस हैं, ऑल्दो मेरे को नहीं पता कि वो पीते हैं कि नहीं, बट स्टिल आप याद रखना रामगढ़ में शोले की शूटिंग हुई थी, वहां पर धर्मेंद्र जी ने दारू पी ली, कौन सी, बेला डीला। तो इस चीज को आप इस तरह से याद रखेंगे तो शायद आपके दिमाग में ये चीजें याद रह जाएं। घर जाते हुए माल्या और महेंद्र से मिलके जाना, वहां पे आपको माली मिलेगा, तो इस तरह से भी आप इसे याद रख सकते हैं उड़ीसा में मिलने वाली माउंटेन्स को। कोंडा वर्ड से आप आंध्र प्रदेश को याद रख सकते हैं। बाकी तो शेषाचलम तो आपको पता ही है, अल्लू अर्जुन का गढ़ है, और नल्लामला हिल्स तो आपको याद रहेंगी ही। तो यहाँ पे कंप्लीट होती हैं हमारी जितनी भी इंपॉर्टेंट माउंटेन्स थी मेनलैंड पे। बट एक काम दे रहा हूं मैं आपको, आपको कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताना है अंडमान एंड निकोबार की हाईएस्ट पीक का नाम क्या है। वैसे तो मैं आपको बता सकता था और आपको इसकी PDF में वो नाम मिल भी जाएगा, बट मैं चाहता हूं कि आप कमेंट बॉक्स में मुझे ये बताइए कि क्या आपको पता है अंडमान एंड निकोबार की हाईएस्ट पीक का नाम क्या है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।